नमस्कार दोस्तों मैं अच्छे लाल भगत अपने यूट्यूब चैनल अन्राक कमन सर्विस में आप सबों का स्वागत है चले दोस्तों आज हम इस वीडियो में जानेंगे रासन कार्ड के बारे में जो कि एक बहुत ही अच्छी ख़बर निकल कर आई है कि रासन कार्ड अब ओन्लाइन आवेदन होना चालू हो जाएगा उसे हम किस परकार ओन्लाइन आवेदन करेंगे इस बारे में आज हम इस वीडियो में जनकारी लेंगे तो चले वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो को सुरू करने से पहले अगर जैदि आपने मारे चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो लावाले बटन को दबा कर चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन के घंटी को दबा कर देगा ताकि ऐसे ऐसे लेट इस वीडियो आपको हमेशा मिलता रहा है तो दोस्तो रासन कार्ड में नाम आइड कर सकते हैं वो किस प EPDES बिहार दोस्तों इसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे EPDES बिहार टाइप करने के बाद यहां फ़ास्ट वाला जो वेबसाइड ओपन होगा इस पर आपको क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद यहां देखिए खा देऊंग वो भगता अच्छण विभाग उसके बाद आपको आना है डेमो और सी एमेस ओनलाइन देखिए यहां पर दोस्तों लिखा है इस डेमो साइड जोस्ट फोर टेस्टिंग परपस टू टेस्ट दो फंशन ओफ अप्लिकेशन दोस्तों यह जो वीडियो बनेगा यह टेस्टिंग परपस के लिए बनाए गया है इसे हम अप्लाइ करेंगे उसके बाद यह रिजेक्ट हो जाएगा डिलिट कर दिया जाएगा यह डाटा तो यहां पर देखिए एसडियो एंड वीडियो लोगिंग और यहां पर ओनलाइन अप्लाइड अप्लिकेशन यूजर तो इस पर आपको क्ल करने के बाद यहां पर लोगिंग आईडी और पासवर्ड आपको टाइप करना है लोगिंग वाले बटन पर क्लिक करना है तो चलिए यहां पर हमारा इजट आईड नहीं है तो टू रजिस्टर क्लिक हैर पर क्लिक कर दे रहे हैं फिर उसके बाद यहां पर आपको अप्लि आप करने के बाद दुसरा page open होगा वहाँ पर आपको जो यहाँ पर applicant name type की हैं वो उसी का अधार number वहाँ पर type करना है उसका नाम वहाँ पर match करना चाहिए अधार number type करने के बाद आपको confirm password का option हैगा वहाँ पर अपना ID password बना लिजेगा फिर आपके mobile पे user ID और password चला जाएगा फिर back to login पे आपको click करना है back to login पे click करने के बाद यहाँ पे आपको login ID और password टाइप कर लेना है उसके बाद चलिए अपने login ID और password टाइप कर चुके हैं और capture यहाँ पे type करके login पे click कर दे रहा है लोग इन पे click करने के बाद इसका देखिए यहाँ पे welcome to JVA राशन कार्ड पोटल ओपन हो चुका है इसके बारे में देखिए यहाँ पे क्या का documents मांग रहा है यहाँ पे आपको अधार card का चायप्रती बैंक खाता के प्रथम चायप्रती उसके बाद आपको आवासिय पर्माट पत्र संपून परिवार का एक photograph जिसमें सारे ब्यक्ति का photo होगा उसके बाद है बिकलांक तब पर्माट पत्र आगर जदी आप बिकलांक है तो आप अपने certificate दिजेगा नहीं है तो नहीं दिजेगा तो चलिए इसे apply करने के लिए आपको आना है apply वाले पर फिर यहां पर new apply ruler एवं अर्बन तो rural मतलब grammar अर्बन मतलब सारी तो हम rulers है तो ruler पर click करेंगे फिर उसके बाद यहां पर आपको district select रहेगा छेत्र भी select रहेगा अन मंडल आपको select करना है चलिए हम अपना अन मंडल select करना है उसके बाद आपको अपना ब्लोक select करना है चलिए हम अपना ब्लोक भी select करना है उसके बाद आपको अपना पंचायद select करना है चलिए हम अपना सेलेक्ट कर लए रहा हैं, उसके बाद यहाँ पे दek희ए, अप्लिकेंट का नाम सो करेगा, अजिए एंगलिस दोनों में, उसके बाद उनके पिता जी या पिता जी हा, सब्सक्राइब का नाम यहाँ पे अग्रेजी, हिंदी दोनों में टाइब करना है, तो देखिए यहां पर हम video purpose से बना रहे हैं testing purpose से तो आपना नाम दिया हैं लेकिन यहां पर महिला के नाम से राशन काड़ बनना चाहिए बहुत ही अच्छा होता है तो यहां पर आप अपने घर के किसी भी बुजूरूर्ग महिला हैं साब के मम्मी है दादी है उन्ही का नाम यहाँ पर टाइब कीजिएगा हिंदी इंग्लिस में और आगे उनका हस्बन का नाम टाइब कीजिएगा यहां पर अंगरेजी में और हिंदी में दोनों में आपको चलिए आपने पिता जी का नाम टाइप कर दे रहा है आ अप हिंदी में भी टाइप कर दे रहा है उसके बाद आपको अपना लिंक सेले alltid करना है पुरुसाएं महिला है यहां पे पुरा आवासी है पता आपको टाइब करना है मतला आपने गाउं का पोस्ट गाउं थाना ये सारा आपको टाइब करना चलिए हम टाइब करदे रहें ताइब करने का अधर लिंग आपको सेलेक्ट करना है पूलूस महिला अन्य जो भी हैं जिसके नाम से बना रहे हैं देख लीजेगा यहाँ पर पूरूस सेलेक्ट कर दिया फिर उसकी बाद उमर सेलेक्ट करना है उमर भी टाइब कर दिया बैबाहिक इस्थिति अभिवाहित बिवाहित, बिधवा, बियूक, तलाक सुधा जो भी हैं, यहाँ पर उस उप्शन को सलेब कर लिजेगा, फिर उसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर जो एश्टार मार्क दिखा रहा है, जिसमें जिसमें एश्टार मार्क लगा रहेगा, उसको आपको फिलप करना है, फिर जाती आपको सलेट करना है, उसके बाद बैवसाइक, यहाँ पर देख लिजेगा वास्तिवी क्यतियार, बैपार, सरकारी, नोकरी, जो भी है, ग्रेणी हैं, जो भी हैं उस उनसर, यहाँ पर सलेट कर लिजेगा, उसके आगे, आई का सुरुत, इसमें एश्टार म नारक है, तो यहाँ पर मासी काई आपको देना ही पड़ेगा, तो चली यहाँ पर मासी काई टाइप कर दे रहा है, यहाँ आपका अधार नंबर, मोबाईल नंबर, और बिकलांता है, तो यहाँ पी एस कीजिएगा, नहीं ह iç हैं, तो नो कीजिएगा, उसके बाद आपको यहाँ पर अपना बैंक सेलेक्ट करना है यहाँ पर पास जो बैंक है उससे सेलेक्ट कर लिजिए बैंक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको आफसी कोट सेलेक्ट करना है फिर उसके बाद यहां पे आपको account number टाइब करना है तो इस आपको account number टाइब कर दे रहे account number टाइब करने के बाद submit वाले button पे click कर देना है देखें यहां पे success हो गया यहां पे मिरा application ID नमर मिल चुका है इसे हम copy करके रख सकते हैं इसे save कर सकते हैं वोके करने कृएब आपको होमवाले बटन पर किलिक करना होमवाले बटन पर क्लिक करने कृएब अप्लाय में फिर जेल जाना है फिर आपको जाना है iki डिट हुम वाले बटन पर क्लिक करने के फिर आपको अप्लाई वाले में जाना है फिर आपको जाना है इडिट अप्लिकेशन यहाँ पर अप्लिकेशन हम फिल अप कर चुके हैं मेंबर में जाएंगे मेंबर में जाने का दिहां पर एडिट मेंबर कर सकते हैं आप फिर उसको वाले बटन पर जाएंगे फिर अप्लाई फिर इडिट अप्लिकेशन अप्लोड डॉक्मेंट में आपको जाना है फिर यहाँ पर आपको अपना जो डॉक्मेंट दे रहे हैं उसको चुछ फाइल पर करके अप्लोड करना है यहाँ पर अधार कार्ट की छाय प्रत बैंक पास्बूक, हावासिय परमाद पत्र, संपुर्ण, ग्रूपिंग फोटो मतलब पूरे फैमिली का फोटो जो आप रासन कार्ड में देना जिनका बनवाना चाहते हैं फिर बिकलंकता सेटिफिकेट प्रमापत्र है तो उसको भी दिजेगा नहीं है तो छोड़ दिजेगा फिर अपलोड पर आपको किलिक कर देना है सारे बटन पर टिक करके जो जो documents आप देना चाहते हैं उसे tick करके आपको upload वाले बटन पर click कर देना है तो चलिए हम यहाँ पर कोई भी documents अप्लोड नहीं करना चाहते हैं क्योंकि video purpose है फिर home वाले बटन पर click करना है फिर apply पर जाना है फिर edit application फिर आपको final submit पर जाना है पाइनल सब्मिट पर किलिक करना है यहां पर देखिए आपका सारा डॉक्मेंट डाटा दिखाई देगा फिर आपको यहां पर आना है और यहां पर देखिए मोटर यहां पर तिन पर चार पर वहां है या नहीं है फिर आपको मसीन है या नहीं है मतलब यहां पर जितना भी दिया है यहां पर पढ़ दिजिएगा उसके अंसार यहां पर हाँ या नहीं पर किलिक किजिएगा तो दोस्ते यहाँ पर सभी को नहीं करना है अगर आप भूल से भी किसी में हाँ कर दयते हैं तो आपका राषन कार्ड नहीं बनेगा इन सबों को नहीं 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 पर किलिक करना है रहते हैं नहीं पर किलिक करना है उसके बाद आपको यह चेक्ड़ास को किलिक करना है और फिर download upload documents जो दिये हैं उसको download कर सकते हैं या download application form दोने में से किसी को कर सकते हैं तो चलिए हम download upload documents पर कर रहे हैं तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हम कोई data upload नहीं किया है documents में तो यहाँ पर server दिखा रहा है फिर यहाँ पर download application forum यहाँ पर भी download application forum पर किलिक किये यहाँ पर भी ओई चीज़ दिखा रहा है क्योंकि हम final submit नहीं किया है और यह video जो है testing purpose के लिए कोई ना कि online apply के लिए तो इस तरह से हम राशन कार्ड में member add कर सकते हैं राशन कार्ड के लिए online apply कर सकते हैं तो चले दस्तों इस वीडियो में बस इतना ही आगे के लिए धन्यवाद पत्व लिए झाल कर सकते हैं चले जहा है तो बस्तों दाम जाम